जय हिंद दोस्तों, मैं अंजलि शर्मा स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने परिवार Exam India पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी एकदम स्वस्थ होंगे और आप सभी की पढ़ाई भी बहुत बेहतरीन चल रही होगी। जैसा कि हम अपने हिंदी के प्रैक्टिस सेट दो तक कर चुके हैं और आज है हमारा हिंदी का तीसरा प्रैक्टिस सेट, आज हम सोल्व करने जाएंगे और उम्मीद है आपको दो प्रैक्टिस सेट बहुत ही बेहतरीन लगे होंगे, आपने बहुत अच्छा उनसे कुछ सीखा होगा। वैसे ही आज हम अपना प्रैक्टिस सेट थर्ड करेंगे, बहुत कुछ नया सीखेंगे इसमें भी हम, और प्रीवियस ईयर ही उठाया गए हैं सभी प्रश्न। हल्के लेवल से अभी इसलिए लेके चल रहे हैं क्योंकि बच्चा ऐसे बहुत से कैंडिडेट हैं जो इस साल तैयारी स्टार्ट ही करेंगे तो उन्हें नहीं पता होता है कि तैयारी मतलब एग्जामिनर का क्वेश्चन कैसा होता है, तो इसलिए अभी छोटे लेवल के थोड़े कम लेवल के ही क्वेश्चन लेके चल रहे हैं। जैसे ही पाँच छः दिन बाद हमारा लेवल बढ़ जाएगा, बहुत ही जो क्वेश्चन होते हैं लेवल अच्छे लेवल के वे वाले क्वेश्चन हम लेके आएंगे। तो करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट थर्ड सोल्व। तो ये है हमारा आज का थर्ड पहला प्रश्न, छठी का दूध याद दिलाना। छठी का दूध याद दिलाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? छठी का दूध याद दिलाना, तो वैसे भी बहुत टफ सा लग रहा है कि छठी का दूध याद दिलाना, तो क्या होगा? कठिनाई का अनुभव होना, हार मानना, चकित रह जाना या फिर भयभीत होना। क्या होगा? छठी का दूध याद दिलाना यानी कि कठिनाई का अनुभव होना। छठी का दूध याद दिलाना यानी कि कठिनाई का अनुभव होना। तो ऑप्शन ए जो होगा वो हमारा बिल्कुल सही होगा। उसके बाद हार मानना यानी कि हथियार डाल देना। क्या? हथियार, हथियार डालना, हथियार डालना, ठीक है। हार मानना, हथियार डाल देना। भयभीत होना, कलेजा मुंह में आ जाना, जैसे आ, अचानक आ, आप चल रहे हो कहीं पे भी सड़ा सड़क पर और अचानक अगर आपके सामने सांप आ जाए तो आप एकदम भयभीत हो जाएंगे, यानी कि जो आपका कलेजा है वो मुंह में आ जाएगा। तो भयभीत होना अर्थात कलेजा मुंह में आ जाना। चकित रह जाना अर्थात दंग रह जाना। कि को कई बार कुछ कलाकार ऐसे होते हैं कि हम उनकी एक्टिविटी देखते ही रह जाते हैं, तो वो होता है चकित रह जाना अर्थात दंग रह जाना। और छठी का दूध याद दिलाना तो कठिनाई का अनुभव होना। दूसरा देखते हैं, उर्वशी के रचनाकार कौन है? उर्वशी, उर्वशी के रचनाकार कौन है? जयशंकर प्रसाद है, रामधारी सिंह दिनकर है, मैथिली शरण गुप्त है या फिर सुमित्रा नंदन पंत है। बताएंगे महा उर्वशी एक महाकाव्य रहा है जिसे 1961 ईस्वी में रामधारी सिंह दिनकर जी द्वारा लिखा गया है। और ये बता दूं मैं आपको कि रामधारी सिंह दिनकर जी का बहुत ही प्रसिद्ध महाकाव्य रहा है उर्वशी। 1961 में इसे लिखा गया था और इसी को ज्ञानपीठ पुरस्कार भी मिला था 1972 में। इसका महाकाव्य को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था तो वो उर्वशी था, रामधारी सिंह दिनकर जी की रचना थी जिसे 1972 में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। तो रामधारी सिंह दिनकर को मिला था। और जयशंकर प्रसाद के कुछ अन्य उपन्यास की बात करें तो लहर उनका एक प्रसिद्ध उपन्यास है, और कामायनी, झरना, आंसू। के बाद आंसू जो है ये हमारे रामधारी सिंह दिनकर जी सॉरी जयशंकर प्रसाद जी के बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास हैं और सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध उनका कामायनी रहा है। ये बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास रहा है। इसके बाद तितली है, वो भी इनका एक बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास है। तो ये सब हमारे जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। मैथिली शरण गुप्त की बात करें तो साकेत, साकेत एक बहुत ही प्रसिद्ध महाकाव्य रहा है मैथिली शरण गुप्त जी का। और एक नहुष, नहुष भी इन्हीं का ही एक प्रसिद्ध महाकाव्य है। तो मैथिली शरण जी गुप्त जी का याद रखना है, साकेत और नहुष दोनों ही बहुत प्रसिद्ध उपन्यास उनके रहे हैं। और सुमित्रा नंदन पंत जी का एक है गुंजन, इनका सिर्फ एक मतलब रचनाएं और भी हैं इनकी, इन सभी लोगों की रचनाएं और भी है, लेकिन ये कुछ फेमस उपन्यास उनके रहे हैं जिन्हें बिल्कुल एग्जाम में जो पूछता है वो इन्हीं से पूछेगा। तो सुमित्रा नंदन पंत जी का गुंजन रहा है, ठीक है। आगे देखते हैं। और रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करना है कि कौन सा होगा। वे लोग तैरने के लिए डैश पर गए। वे लोग तैरने के लिए किस पर गए? पहाड़ पर गए। सीधी सी बात है, अगर किसी इंसान को तैरना है तो वो पहाड़ पे तो जाएगा नहीं, पहाड़ पे जाएगा तो सीधा ऊपर ही चला जाएगा, क्योंकि पहाड़ तो पहाड़ होता है। उसके बाद जंगल में भी वह तैरने के लिए नहीं जाएगा, वहाँ तो वैसे ही शेर भूत शेर कुत्ते बिल्ली सब होते हैं, तो वहाँ तो बिल्कुल भी नहीं जाएगा। और झरने, झरने में भी वो तैरेगा नहीं, झरने का तो सिर्फ आनंद लिया जा सकता है, उसकी खूबसूरती को महसूस करके उसकी व्याख्या की जा सकती है, उसमें तैरना पॉसिबल ही नहीं है। केवल नदी ही एक ऐसा मार्ग है जिसमें हम तैर सकते हैं, अर्थात वे लोग तैरने के लिए नदी पर गए। किस पर गए? नदी पर गए।
मतलब नदी पर जा रहे हैं, तैर नहीं रहे हैं, नदी पर गए हैं तैरने के लिए, ठीक है। उसके बाद दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित क्या करना है, प्रतिस्थापित करना है। प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। पंडित जी ने कहा कि शुभ कार्य के लिए बाधाएं भी आती रही हैं। पंडित जी हैं, बताते ही रहते हैं कुछ ना कुछ। तो पंडित जी ने कहा है कि शुभ कार्य के लिए बाधाएं भी आती रही हैं। शुभ कार्य के लिए, तो शुभ कार्य को प्रतिस्थापित करना है हमें इन चार ऑप्शन के अकॉर्डिंग। तो कौन सा वो ऑप्शन है जिसके अकॉर्डिंग हम इसको प्रतिस्थापित करेंगे? पहले देखते हैं शुभ कार्य के लिए, तो वो तो गलत है क्योंकि वो उसमें से पहले से ही ब्लैंक है। तो शाबू, शाबू ये शुभ लिखा गया तो ये तो शुभ गलत ही लिखा गया है, फिर ये भी गलत हो गया। शुभ कार्य को, अच्छा पंडित जी ने आ, कहा कि शुभ कार्य को बाधाएं भी आती हैं, तो इसका तो कोई सेंस ही नहीं बैठ रहा है, ये भी गलत हो गया। उसके बाद आखिरी बचता है हमारा शुभ कार्य में, अर्थात देखते हैं पंडित जी ने कहा कि शुभ कार्य में बाधाएं भी आती रही हैं, तो ये बिल्कुल ठीक है वाक्य और रचना की दृष्टि से कि शुभ कार्य जो होते हैं उनमें बाधाएं जो है, शुभ कार्य में बाधाएं भी आती रही है, तो ऑप्शन डी जो होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा, ठीक है। आगे देखते हैं, इनमें से एक शब्द जो है वो शुद्ध है, वो बताना है कि कौन सा शब्द शुद्ध है। तो प्रियदर्शनी एक शब्द दिया गया है, वो हमें बताना है कि इनमें से प्रियदर्शनी को हम कैसे लिखते हैं वो पहचानना है। तो प्रियदर्शनी की जो शुद्ध वर्तनी होती है वो ये होती है, प्रियदर्शनी अर्थात बी जो है प्रियदर्शनी की शुद्ध वर्तनी है, ठीक है। रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करना है। प्राचार्य ने उसे अनुशासन डैश करने पर दंडित किया। जो प्रिंसिपल्स होते हैं, हमारे प्रधानाचार्य होते हैं, अगर हम अनुशासन को तोड़ते हैं या फिर उसे भंग करते हैं या उनकी जो वो आज्ञा देते हैं उसका अनुपालन नहीं करता है तो वो दंडित तो करेंगे ही। तो तंग तो नहीं किया होगा, इसका प्रधानाचार्य के साथ कोई मीनिंग नहीं बैठता है। तैयार भी नहीं किया होगा क्योंकि उसे दंडित किया गया है। तंग भी नहीं दिया होगा क्योंकि उसे वहां भी दंडित किया गया है। तो उसने क्या किया होगा, भंग किया होगा। प्राचार्य ने उसे अनुशासन भंग करने पर दंडित किया क्योंकि उसने भंग किया था किसको, अनुशासन को, और अनुशासन को कभी भी भंग नहीं करना चाहिए। तो प्राचार्य ने उसे अनुशासन भंग करने पर दंडित किया था, ठीक है। तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा।
निम्न में से अशुद्ध शब्द कौन सा है? अशुद्ध, देखिए इस बार आपसे शुद्ध नहीं अशुद्ध पूछा गया है कि अशुद्ध शब्द कौन सा होगा, कौन सा होगा? तो वेशभूषा, वेशभूषा की वर्तनी शुद्धि जो है वो बिल्कुल सही है। अंतरात्मा को भी बिल्कुल सही लिखा गया है, उसके बाद अंतःकरण को भी बिल्कुल सही लिखा है, लेकिन जो व्यवहार व्यवहारिक है वो बिल्कुल गलत लिखा गया है। वो कैसे लिखा जाएगा, इसका संधि विच्छेद करते हैं अगर हम। व्यवहार, व्यवहार एक शब्द है और उसमें इक जोड़ा गया है, का संधि विच्छेद कर रहे हैं हम। तो व्यवहार एक शब्द था, उसमें हमने इक को जोड़ा तो वो शब्द क्या बनेगा, व्यवहारिक। जो हमारा ई होता है वो आ में परिवर्तित होता है और जो मात्रा लगती है वो छोटी ई की लगती है। तो जो हमारा व्यवहारिक होगा वो ऐसे लिखा जाएगा, ना कि ऐसे। तो कौन सा जो हमारा अशुद्ध पार्ट है वो डी होगा, सॉरी सी होगा, और शुद्ध इसकी जो वर्तनी होगी वो ऐसे होगी, व्यवहारिक। ठीक है। जो ईश्वर को ना मानता हो वाक्यांश के लिए एक शब्द, जो ईश्वर को ना मानता हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? आस्तिक होगा, शाश्वत होगा, दूरदर्शी या फिर नास्तिक। जो ईश्वर को ना मानता हो, जो ईश्वर को ना मानता हो अर्थात वो तो भैया जी नास्तिक होता है। जो ईश्वर को ना मानता हो वो नास्तिक होता है। ठीक है। उसके बाद जो ईश्वर को मानता हो वो आस्तिक होता है। कौन? जो ईश्वर को मानता हो, जो ईश्वर को मानता हो, ईश्वर को मानता हो, ठीक है, ईश्वर को मानता हो वो हमारा आस्तिक होता है। और दूरदर्शी जो दूर की सोचने वाला होता है, दूर की सोचने वाला। और शाश्वत जो होता है वो रहता है जो सदा रहे, शाश्वत जो सदा रहे। नास्तिक जो ईश्वर को ना मानता हो, आस्तिक जो ईश्वर को मानता हो, शाश्वत जो सदा रहे और दूरदर्शी जो दूर की सोचने वाला हो। ठीक है, क्लियर है। आगे देखते हैं। वृद्धि शब्द का विलोम शब्द बताना है। वृद्धि शब्द है उसका विलोम शब्द बताना है। वृद्धि अर्थात किसी चीज का बढ़ना, वृद्धि अर्थात किसी चीज का बढ़ना होता है। तो इसका विलोम शब्द बताना है, अतिवृद्धि होगा, अधर्व होगा, या फिर अवृद्धि, या फिर क्षय होगा। तो ऑप्शन डी जो होगा वो बिल्कुल सही होगा, क्षय अर्थात कम होना, घटना। तो वृद्धि का जो विलोम होगा वो क्षय होगा। कई बार अब वृद्धि मतलब बढ़ना हो गया, तो अगर आपको यहाँ पे कभी घटना या फिर क्षय दिया होता ना, तो आपको घटना नहीं करना होगा, क्षय ही सही होगा, क्योंकि एग्जामिनर की लैंग्वेज में ही हमें उत्तर देना होता है। अब अगर वहाँ पे आपसे वृद्धि शब्द पूछा गया है, वृद्धि का विलोम पूछा गया है, तो वो क्षय ही होगा। लेकिन अगर बढ़ना, अगर उसकी वृद्धि की जगह बढ़ना होता तब आपका घटना सही होता। तो क्वेश्चन की लैंग्वेज में ही हमें उत्तर देना होता है, अदरवाइज क्वेश्चन गलत हो जाता है। ठीक है, निम्नलिखित मुहावरे का सही अर्थ चुनिए। दांतों तले उंगली दबाना, दांतों तले उंगली दबाने का मुहावरा क्या होगा? दांतों तले उंगली दबाना, ईर्ष्या से जल उठना, खुश होना, आश्चर्य होना, या फिर क्रोधित होना। तो ऑप्शन सी जो होगा वो बिल्कुल सही होगा, क्योंकि दांतों तले उंगली दबाना मतलब आश्चर्य होना, दांतों तले उंगली दबाना मतलब आश्चर्य होना। और खुश होना, मन में लड्डू फूटना, खुश होना मतलब आ, मन में लड्डू फूटना। कैसे? मान लीजिए आपने टेंथ में टॉप किया है तो आप बहुत खुश हो गए, मन में लड्डू फूट रहे हैं कि अब तो आईफोन मिल ही जाएगा, तो बिल्कुल वो होती है स्पेशली खुशी। और उसका जो मीनिंग होता है खुश होना अर्थात मन में लड्डू फूटना, अपने आप ही खुश होना, चाहे पापा फोन दिलाए या ना दिलाए, लेकिन हाँ खुश होना है। ठीक है, आगे देखना है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द देवता, देवता का पर्यायवाची शब्द कौन सा होगा? देवता का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है कि कौन सा होगा। असुर होगा, अमर होगा, जलद होगा, या फिर सुधाकर होगा। सभी दोस्त बताएंगे कि क्या होगा देवता का पर्यायवाची शब्द। देवता के पर्यायवाची शब्द की बात करें तो अमर होता है। देवता का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? अमर होता है। उसके बाद और देखते हैं इस देवता के पर्यायवाची शब्द, देव हो गया, त्रिदश, त्रिदश भी देवता का पर्यायवाची शब्द है। देव, त्रिदश, आदित्य, आ और अमर हो गया। देवता के पर्यायवाची शब्द कौन कौन से होते हैं? सभी जो होते हैं वो आ, इसके पर्यायवाची शब्द होते हैं। एक सुर भी इसी का ही पर्यायवाची शब्द है, और निर्जर।
क्या ये सभी हमारे देवता के पर्यायवाची शब्द होते हैं। और सुधाकर, सुधाकर का पर्यायवाची शब्द चंद्र होता है, शशि, निशाचर और निष्पति, निष्पति हो गया। और चंद्र, राकेश, राकेश, चंद्रमा, ये सभी हमारे सुधाकर के पर्यायवाची शब्द होते हैं। जलद, आप थोड़ा सा इस पे ये शब्द लिखा गया है जलद, ठीक है, जलद और एक शब्द होता है जलज, एक शब्द होता है जलज। ये जलद है, वहाँ पे the, the को जोड़ा गया और यहाँ पे जय को जोड़ा गया है। दोनों शब्द में डिफरेंस होता है और आप कई बार एक ही शब्द मान लेते हैं और वो गलत हो जाता है, क्योंकि ये जो जलद है वो बादल का पर्यायवाची है। किसका पर्यायवाची है? बादल का पर्यायवाची है। लेकिन ये जो जलज है वो कमल का पर्यायवाची है। किसका पर्यायवाची है? कमल का। जलज कमल का पर्यायवाची है और जलद बादल का पर्यायवाची है, ठीक है। बादल के अन्य और देखते हैं, बादल, मेघ, अभ्र, ये हमारे जलद के <coughs> पर्यायवाची शब्द होते हैं। और असुर की बात करें, असुर अर्थात दानव, राक्षस, दैन्य, ये सभी हमारे असुर के पर्यायवाची होते हैं, ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। और डंके की चोट पर कहना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? डंके की चोट पर कहना, डंके की चोट पर कहना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? डंका बजाना, बात को बढ़ा चढ़ा कर कहना, स्पष्ट शब्दों में कह देना, या फिर घुमा फिरा कर बात को कहना। क्या होगा डंके की चोट पर कहने का मुहावरा? तो बिल्कुल डंके की चोट पर जो कहते हैं ना, वो बिल्कुल एकदम स्पष्ट बोलने वाले व्यक्ति होते हैं, जो डंके की चोट पर कहते हैं कि हाँ, स्पष्ट शब्दों में कहना। और ठीक है, आगे देखते हैं। अंत अंत्यज शब्द के लिए सही अर्थ कौन से वाक्यांश में दिया गया है? जो जन्म से अपंग हो, जो जन्म से कुरूप हो, जो जन्म के उपरांत त्याग दिया हो, या फिर जिसका जन्म निम्न वर्ग में हुआ हो। कौन सा होगा अंत अंत्यज के लिए सही शब्द? तो ये डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, जिसका जन्म जो है वो निम्न वर्ग में होता है उसे अतः अंत्यज बोला जाता है, और जिसका जन्म जो है वो उच्च कुल में होता है, जिसका जन्म उच्च कुल में होता है, जिसका जन्म उच्च कुल में होता है वो होता है अभिजात, अभिजात तो बोला जाता है। बाकी इसका ऑप्शन जो डी है वो बिल्कुल सही होगा। आगे देखते हैं, कुशुमेशु का समानार्थी शब्द क्या होगा? कुशुमेशु का समानार्थी शब्द बताना है क्या होगा? काला होगा, आकाश होगा, कबूतर या फिर कामदेव, कौन सा होगा इसका पर्यायवाची? कुशुमेशु अर्थात कामदेव जो होगा वो बिल्कुल इसका पर्यायवाची होगा। कामदेव के अन्य पर्यायवाची की बात करें तो होता है मनोज, के बाद अंग और रतिपति और आत्मभू, आत्मभू, ये इसके आ, सभी जो होते हैं वो पर्यायवाची होते हैं। किसके पर्यायवाची होते हैं? इसके सभी पर्यायवाची होते हैं। और कबूतर की बात करें तो कपोत, हारित, रक्तलोचन, रक्तलोचन और पारीव, ये सभी हमारे कबूतर के पर्यायवाची होते हैं। आकाश की बात करते हैं तो व्योम उसका पर्यायवाची होता है। व्योम, अभ्र, व्योम, अभ्र, नभ और गगन, शून्य, अंत, ये सभी हमारे आकाश के पर्यायवाची शब्द होते हैं। काले का पर्यायवाची कोई शब्द नहीं होता है। आकाश का व्योम, अभ्र, नभ, गगन, शून्य, अनंत होता है। कबूतर का कपोत, हारित, रक्तलोचन, रक्तलोचन और पारीव। काम कुशुमेशु जो है वो कामदेव का पर्यायवाची शब्द है। उसके अन्य पर्यायवाची शब्द की बात करें मनोज, अंग, रतिपति और आत्मभू उसके अन्य पर्यायवाची शब्द होते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं, जो युद्ध में स्थिर रहता है, क्या है? जो युद्ध में स्थिर रहता है वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? जो युद्ध में बिल्कुल स्थिर रहता है वो उसके लिए हम एक वाक्यांश में कौन सा शब्द युद्ध यु, प्रयोग करेंगे? योद्धा, युधिष्ठिर, कुल श्रेष्ठ या फिर स्थायी।
बहुत से लोग तो स्थायी कर देंगे कि भाई जो एक चीज़ जगह स्थिर रहती है वो हमारा स्थायी होता है, तो वो गलत होगा। युद्ध में जो स्थिर रहता है वो युधिष्ठिर होता है और आप सभी को भी आज के युग का युधिष्ठिर बनना है। कैसे बनना है? आपको अपने एग्ज़ाम, जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं होता है, जो आपका डेली का रूटीन है वो बिल्कुल स्थिर रखना है। बस आपको पढ़ना है, लिखना है, खाना है और सोना है, ये यही काम होने चाहिए जब तक आपका सिलेक्शन नहीं होता है। तो आपको आज के युग का जो युद्ध में थे वो युधिष्ठिर थे और आपको आज का युद्ध जीतना है, आपको भी युधिष्ठिर बनना होगा। ठीक है, आगे देखते हैं। हमारा पद्यांश आ चुका है। अगले जो हमारे पांच प्रश्न होंगे वो हमारे पद्यांश पर आधारित होंगे और पद्यांश के लिए मैं आपको एक ही बात बोलती हूँ, आप पैसे पद्यांश को एक ही बार में, सॉरी जो गद्यांश होता है, गद्यांश को एक ही बार में बहुत अच्छे से रीड कर लीजिए, वहीं आपके सारे क्वेश्चन छिपे होते हैं। पांच क्वेश्चन के नंबर बिल्कुल आपके हाथ में होते हैं, बस आपको ध्यान से पढ़ना होता है। तो ये भी विद्यार्थी जो हमारा पिछला पैसेज था उसमें भी हमने विद्यार्थी से ही के बारे में ही चर्चा की थी और आज का जो ये आ, हमारा पैसेज है वो भी विद्यार्थी से ही रिलेटेड है। आज के पैसेज में देखते हैं क्या नया सीखते हैं। तो विद्यार्थी जीवन की आ, विद्यार्थी जीवन ही वह समय है जिसमें बच्चों के चरित्र, व्यवहार, आचरण को जैसा चाहे वैसा रूप दिया जा सकता है। यह अवस्था भावी वृक्ष की उस कोमल शाखा की भांति है जिसे जिधर चाहो मोड़ा जा सकता है। पूर्णतः विकसित वृक्ष की शाखाओं को मोड़ना संभव नहीं, उन्हें मोड़ने का प्रयास करने पर वे टूट वे टूट तो हो तो सकती हैं पर मुड़ नहीं सकती। छात्र छात्रावस्था उस श्वेत चादर की तरह होती है जिसमें जैसा प्रभाव डालना हो डाला जा सकता है। सफेद चादर पर एक रंग जो चढ़ गया तो चढ़ गया, फिर से वह पूर्व अवस्था को प्राप्त नहीं हो सकती। इसलिए प्राचीन काल से ही विद्यार्थी जीवन के महत्व को स्वीकार किया गया है। इसी अवस्था में सुसंस्कार और नैतिक पोषित की जा सकती है। इसलिए प्राचीन समय में बालक को घर से दूर गुरुकुल में रहकर कठोर अनुशासन का पालन करना होता था। ये विद्यार्थी से जी, जी विद्यार्थी जीवन से रिलेटेड कुछ तथ्य कहे गए हैं जो कि बिल्कुल सत्य हैं। हम अपने प्रश्न को देखते हैं कि हमारे प्रश्न क्या। व्यवहार को सुधारने का सर्वोत्तम समय कौन सा है? ये तो आप खुद भी सोच सकते हैं। कोई भी अगर हम चीज़ बनाते हैं तो जब हम इसकी स्ट्रक्चर तैयार करते हैं तो हमें पता रहता है कि उसका प्रारूप क्या होगा। मान लीजिए आप कोई मिट्टी का बर्तन बना रहे हैं, आपने उसको जैसे स्ट्रक्चर दी होगी वो वैसा ही बनेगा। तो जो उसकी शुरुआती दिन होते हैं जब आप उसको बना रहे हैं वो तभी वैसा बनता है जैसा आप उसे बनाना चाहते हो। यानी कि और वो हमारी अवस्था कौन सी होती है, वो हमारी छात्र अवस्था होती है जब हम जैसा चाहे खुद को वैसा बना सकते हैं। अपने गद्यांश में देखते हैं वैसे हम।
कि विद्यार्थी को जैसा चाहो वैसा आ, कर देते हैं, तो वो होता है हमारी छात्र अवस्था। जो चादर की तरह होती है जिसमें जैसा प्रभाव डालना हो डाला जा सकता है। जो हमारी छात्रावस्था होती है उसमें आप जैसा सीखोगे, जैसा बनना चाहोगे, एक वही अवस्था होती है, आप वैसा ही बनोगे, ठीक है। तो युवा छात्रावस्था जो होती है वो व्यवहार को सुधारने का सर्वोत्तम समय होता है, ठीक है। आगे देखते हैं, छात्रों को गुरुकुल में छोड़ा जाता है। छात्रों को, छात्र जो है हमारे, उन्हें गुरुकुल में क्यों छोड़ा जाता है? कठोर अनुशासन के लिए, घर से दूर रखने के लिए, अच्छे संस्कार विकसित करने के लिए, या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए, घर से दूर तो कोई नहीं रखना चाहता है, क्योंकि एक बच्चा बहुत छोटा होता है, गुरुकुल में अगर उसे भेजा जाता है तो एक बहुत छोटा वो बच्चा होता है जिसे गुरुकुल में भेजा जाता है। माता पिता कोई भी अपनी संतान को कभी भी खुद से दूर नहीं देखना चाहते हैं, तो घर से दूर रखने के लिए तो नहीं। बाकी अच्छे संस्कार विकसित करने के लिए तो देखिए, अच्छे संस्कार विकसित करने के लिए कभी भी आपको गुरुकुल जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आपको अपने आसपास का माहौल बदलना पड़ता है, वहीं पे आपको अच्छे संस्कार मिल जाते हैं। बुरी संगति को छोड़ना पड़ता है, अच्छी को अपनानी पड़ता है, और वहीं पे आपको अच्छे संस्कार मिल जाते हैं। तो आपको उसके लिए गुरुकुल जाने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन हाँ, गुरुकुल आपको एक कार्य के लिए अवश्य भेजा जाता है, वो है हमारा कठोर अनुशासन के लिए, क्योंकि गुरुकुल का अनुशासन जो होता है वो बहुत स्ट्रिक्ट होता है, बहुत ही कठोर होता है। जो बच्चे कभी गुरुकुल गए हैं उन्हें जा, वो जानते होंगे कि वहाँ का अनुशासन कैसे कठोर होता है। देखते हैं, क्योंकि ये देखिए, बालक को घर से दूर गुरुकुल में रहकर कठोर अनुशासन का पालन करना होता था, यानी कि उन्हें अगर गुरुकुल भेजा जा रहा है तो वो कठोर अनुशासन के लिए भेजा जाता था गुरुकुल में, ठीक है। और अगला प्रश्न है, छात्रावस्था की उपयुक्त तुलना की गई है। जो हमारी छात्रावस्था की तुलना की गई है वो किससे की गई है? विकसित वृक्ष से, सफेद चादर से, अविकसित वृक्ष से, या फिर वृक्ष की विकसित शाखा से। किससे की गई है देखते हैं। सफेद चादर, छात्रावस्था उस श्वेत चादर, श्वेत मतलब सफेद, सफेद चादर की तरह है जिसमें जैसा प्रभाव आप डालना चाहते हो वैसा ढल जाता है। तो छात्रावस्था की तुलना किससे की गई है? सफेद चादर से की गई है। बी ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल सही होगा। आगे देखते हैं, इनमें से किस शब्द में उपसर्ग उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया? अब जो हमारा पिछला क्लास हुआ था उसमें मैंने आपको बताया था कि उपसर्ग और प्रत्यय क्या होते हैं। तो ये शब्द है महत्व, सुसंस्कार, अनुशासन और अविकसित। इसमें आपको बताना है कि वो कौन सा शब्द है जिसमें उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया। उपसर्ग फिर से रिवाइज करते हैं, जो शब्द आ, किसी शब्द के शुरुआत में आकर जुड़ते हैं और उसका अर्थ परिवर्तित कर देते हैं वो हमारे उपसर्ग कहते हैं। तो महत्व में तो हम देख रहे हैं कोई शब्द नहीं जुड़ रहा है, क्योंकि महत्व एक सिंपल शब्द है।
साधारण शब्द है और उसे एज इट इज ऐसे ही यहाँ पे लिखा गया है। उसके बाद सुसंस्कार की बात करें तो देखिए इसमें शु शु जो है वो हमारा क्या है, उपसर्ग है, उपसर्ग है। और अगला शब्द देखते हैं अनुशासन, तो अनुशासन में अनु जो है वो भी हमारा उपसर्ग है। अविकसित की बात करते हैं तो ए जो है वो भी हमारा क्या है, उपसर्ग है। तो केवल एक ही शब्द है ए, महत्व, महत्व में किसी भी उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो हमारा आंसर होगा वो ए होगा, बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, महत्व में किसी भी उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया है। आगे देखते हैं, प्रस्तुत गद्यांश के लिए उपयुक्त शीर्षक लिख बताना है कि जो हमने गद्यांश अभी सोल्व किया है उसका शीर्षक टाइटल क्या होगा। मतलब एक ही, अगर एक ही वर्ड में हम उसका टाइटल निकाल, एक ही वाक्यांश में अगर उसकी बात करें तो वो क्या होगा। चरित्र और व्यवहार की बात की गई है उसमें, या फिर कठोर अनुशासन की बात की गई है, विद्यार्थी जीवन की, या फिर एक छात्र एक वृक्ष। देखिए चरित्र और व्यवहार का तो कोई ऐसा उसमें चर्चित चर्चा नहीं की गई है, और कठोर अनुशासन भी ऐसा नहीं गई है। सिर्फ बताया गया है कि बच्चों को गुरुकुल क्यों भेजा जाता है, कठोर अनुशासन के लिए, तो ये भी गलत है। लेकिन हाँ, विद्यार्थी जीवन के बारे में उसमें चर्चा की गई है। जो हमारा पद गद्यांश था उसमें विद्यार्थी जीवन के बारे में सब कुछ बताया गया है कि वो कौन सी अवस्था होती है जब हम खुद को सही बना सकते हैं, और उसकी तुलना जो की गई थी वो सफ़ेद चादर से की गई थी। फिर गुरुकुल बच्चों को क्यों भेजा जाता था, ये सब विद्यार्थी जीवन बारे में बताती है। तो हमारा जो शीर्षक होगा, टाइटल होगा, वो क्या होगा, विद्यार्थी जीवन। ठीक है, तो आज के प्रश्न इतने ही थे। कैसे लगे आप सभी को प्रश्न, आपका स्कोर कितना रहा, कहीं कोई प्रश्न में आपको दिक्कत आई हो तो उसे ज़रूर फिर से वीडियो को प्ले करके ज़रूर देखिएगा, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, अपना स्कोर ज़रूर शेयर करें, अपना स्कोर देखें कि आपका स्कोर क्या बन पा रहा है। और जो पहली बार वीडियो देख रहा है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब भी सभी लोग करें। तब तक अपना और अपने का ध्यान रखिए, पढ़ाई अच्छे से कीजिए। टेक केयर एंड बाय। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।